Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. I hope आप सभी फिट एंड फाइन होंगे, हेल्दी होंगे friends. So we are going to continue our series of CDP and today is day 15 of our series. और आज हम सोशलाइजेशन की अनदर थ्योरी करने वाले हैं, that is I and me theory that was given by G H Mead. तो इस थ्योरी को थ्योरी ऑफ सेल्फ डेवलपमेंट भी कहते हैं, थ्योरी ऑफ सोशल सेल्फ भी कहते हैं। बेसिकली इसका जो नाम फेमस है that is I and me theory. So इस थ्योरी को कंप्लीट हम इस वीडियो में देखने वाले हैं फ्रेंड्स। और before I start with this session, if you are new to my channel, इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही में क्लिक कर दे बेल आइकन पर to get notifications of my latest uploads. So देखिए, इन द प्रीवियस थ्योरी हमने डिस्कस की थी लुकिंग ग्लास सेल्फ की theory that was given by Charles Horton Cooley. ठीक है, कब दी थी वो थ्योरी, थोड़ा रिवाइज करते हैं। कब उन्होंने दी थी? 1902 में। और वो क्या थे? एक अमेरिकन सोशियोलॉजिस्ट थे। उन्होंने क्या बोला था कि मैं, मेरी पहचान क्या है, जो मैं सोचता हूँ कि तुम मेरे बारे में सोचते हो। क्लियर, यही सारी थ्योरी थी वो। तो अब I and Me थ्योरी में क्या कंसेप्ट है, ये भी बेसिकली सेल्फ की डेवलपमेंट को देखते हैं किसकी नज़र से, सोसाइटी की नज़र से। अब I and me, I and me क्या है, मतलब मैं, मुझे, तो इसीलिए इस थ्योरी को क्या कहते हैं, थ्योरी ऑफ सेल्फ डेवलपमेंट। अब सेल्फ डेवलप कैसे होती है? सोसाइटी में इंटरेक्शन करने से। अगर हम लोगों से बातचीत करते हैं, लोगों के बीच में जाते हैं, ठीक है, कोई सोशल सर्कल होता है हमारा, तो हम क्या करते हैं, डेवलप करते हैं। इसलिए इसको थ्योरी ऑफ सोशल सेल्फ भी कहते हैं कि हमारी आइडेंटिटी क्या है लोगों की तरफ से, ठीक है, लोगों का क्या क्या नज़र है उनकी, या फिर हम उनको देखकर क्या आइडेंटिटी खुद की फॉर्म करते हैं। ये क्या है, I and Me थ्योरी। तो बेसिकली मेड क्या कहते हैं कि कोई भी ह्यूमन बीइंग है, कोई भी पर्सन है, वो डेवलप क्यों करता है? बिकॉज ऑफ सोशलाइजेशन। जो उसका सोसाइटी में रोल है, सोशलाइजेशन के कारण वो डेवलप करता है खुद में, ना कि बायोलॉजिकल फैक्टर्स में। बायोलॉजिकल क्या है, हमने हेरिडिटी में डिस्कस किया था, सोसाइटी क्या है, इन्वायरमेंट का पार्ट है, ठीक है। इन्वायरमेंट में क्या होता है, हमारी सोसाइटी भी आती है, तो सोसाइटी में रहकर हम सोशलाइज होना सीखते हैं। बायोलॉजिकल फैक्टर्स में सारा क्या आ जाता है, हेरिडिटी का कंसेप्ट, यानी कि जो भी हमने फीचर्स इनहेरिट किए हैं अपने एंसेस्टर से, ये कहते हैं कि आपकी डेवलपमेंट उनके कारण नहीं हो रही, बिकॉज दिस इज स्टैटिक, लेकिन आपकी डेवलपमेंट किसके कारण हो रही है, सोशलाइजेशन के कारण। यानी कि इनडायरेक्टली क्या बोल रहे हैं कि ये एनवायरनमेंट के कारण हो रही है, आपकी सोशलाइजेशन के कारण आपकी जो डेवलपमेंट है वो हो रही है, ठीक है। इसको क्या कहते हैं कि जो हमारी आइडेंटिटी है, सेल्फ है, ये क्या है, स्टैटिक नहीं है। हमारी डेवलपमेंट किसके कारण हो रही है, सोशलाइजेशन। सोशलाइजेशन फर्दर किसका पार्ट है, देखिए एनवायरनमेंट का। और हमें पता है इन दोनों में से कौन सा डायनामिक है, कौन सा स्टैटिक है। एनवायरनमेंट क्या है, डायनामिक है।
है ना। और हेरिडिटी क्या है हमारा, ये स्टैटिक फीचर होता है। तो जो सेल्फ है इसकी जो डेवलपमेंट है वो कांस्टेंट नहीं होगी, हमारी आइडेंटिटी बिल्कुल कांस्टेंट रही नहीं रहती है, ये चेंज होती है, डायनामिक होती है ये। क्योंकि अगर हमें कोई नया एक्सपोजर मिल गया, ठीक है, हम नए इंस्टीट्यूट में जाते हैं, हमारा नया फ्रेंड सर्कल बनता है, नया ग्रुप बनता है, तो हमारी आइडेंटिटी उनके अकॉर्डिंग फिर बदल जाती है। विद द टाइम हम डेवलप होते रहते हैं, हमारी सेल्फ uh, में, हमारी आइडेंटिटी में क्या आती है, चेंज आती है। That is our identity is dynamic not static. Clear हो गई इतनी बात? अब देखिए जो मेड है इनको फादर ऑफ सिंबॉलिक इंटरेक्शन भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये आपको क्वेश्चन भी आ सकता है, फादर ऑफ सिंबॉलिक इंटरेक्शन, तो हमें आंसर पता है that is G H Mead. अब सिंबॉलिक इंटरेक्शन क्या है, देखिए इंटरेक्शन आपको पता है सोसाइटी में रहकर जो चीज़ें हमें इन्फ्लुएंस करती हैं, जिनके साथ हम इन इंटरेक्ट करते हैं, चाहे वो डायरेक्टली हो चाहे इनडायरेक्टली हो, वो हमारे डेवलपमेंट को इफेक्ट करती हैं। तो सिंबॉलिक क्या होता है, सिंबॉलिक की देखिए फॉर्म्स होती हैं, लाइक हम कह सकते हैं वर्ड्स, जो भी बातें आप करते हैं, जो शब्द यूज़ किए जाते हैं, या फिर कोई रोल्स, जैसे मास मीडिया होता है, आप मूवीज़ देखते हैं, मूवीज़ में जो भी एक्टर्स एक्ट्रेसेस होते हैं, ठीक है, उनको तो वो रोल मिला होता है, लेकिन आप क्या करते हैं, उनको देखकर इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। Uh, कुछ 10-12 साल पहले क्या होता था कि जो हेयर स्टाइल एक्टर्स अपनाते थे ना, तो वो बहुत इन्फ्लुएंस होते थे बच्चे उन चीज़ों से, और उनका जो रोल है रियल लाइफ में वैसे ही हेयर कट लेके आने लगे। तो वो सिंबॉलिक इंटरेक्शन थी। इंटरेक्शन क्या थी, इनडायरेक्टली, डायरेक्टली तो उनको आकर किसी ने नहीं समझाया, लेकिन उन्होंने वो मूवी देखी, उनका रोल देखा, तो उन्होंने सिंबॉलिक क्या हुआ कि उनके रोल में से देखकर उनका हेयर स्टाइल कॉपी कर लिया, ठीक है। या फिर हमारे जो गेस्चर्स होते हैं, एक जगह पर हम कोई एक्शन करते हैं वो सही माना जाता है, लेकिन दूसरी जगह पर उसका मीनिंग कुछ और होता है। या फिर एक लैंग्वेज, ये भी क्या है, सारी फॉर्म्स बता रही हूँ मैं आपको, फॉर्म्स ऑफ सिंबॉलिक इंटरेक्शन। एक जगह पर आप कोई वर्ड बोलते हैं, ठीक है, उसका मीनिंग कुछ और है, लेकिन कहीं और रीजन में जाकर या किसी और कंट्री में जाकर वही वर्ड अगर आप यूज़ करेंगे, हो सकता है वो एक गाली हो या फिर अब्यूजिव वर्ड हो। तो ये इंट्रैक्शन कहते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्लियर, जहाँ से हम चीज़ें सीखते हैं। समझ में आ गई ये चीज़। अब देखिए इन्होंने बेसिकली कंसेप्ट दिया था I and Me का। अब ये दोनों चीज़ें क्या है, हमें लग रहा है सेम है, लेकिन ये सेम नहीं है, इनमें बहुत एक बारीक सी रेखा है, लेकिन वो डिफरेंस ही क्या है, इनका मेजर डिफरेंस है, वो हम अब देखते हैं। सो देखिए अब हम इसका जो डिफरेंस है वो चीज़ समझते हैं, आई और मी। मैं आपको एक ओवरव्यू देती हूँ तो आपको ये पॉइंट्स ना बहुत अच्छे से समझ में आएंगे। आई क्या है, जो आप एक्चुअल हैं, आपको पता है कि आप ऐसे हैं, लेकिन सोसाइटी में जाकर आप थोड़ा चेंज हो जाते हैं ना, कहीं भी सिचुएशन में जाकर आप चेंज हो जाते हैं, तो वो क्या है, मी। हो तो आप दोनों ही, ऐसे तो नहीं कि ये आप और ये आपका कोई फ्रेंड उठ के चला आया, ये दोनों ही आप हो, लेकिन इसको हम क्या कहते हैं कि ये मैं हूँ, एक्चुअल में जो मैं हूँ, ठीक है। इसको हम कह देते हैं कि मुझे, मुझे ऐसा होना पड़ा, या फिर कुछ भी कह लीजिए, ठीक है। ये वो हो जो आप एक्चुअल हो, अंदर से भी हो बाहर से भी हो। घर पे हम कैसे होते हैं, है ना, पेरेंट्स के साथ कैसे होते हैं, या फिर हमारी एक्चुअल ओरिजिनलिटी कैसी है, वो क्या है, आई है। मी क्या है, जो हम सोसाइटी में जाकर चीज़ें सीखते हैं, अपनाते हैं, ठीक है, सोसाइटी में जाते हैं, नई नई चीज़ें आप सीखते हैं, वो क्या है, मी है। समझ में आ गई? बाकी थोड़ा और इसको एनहांस करके समझते हैं। आई क्या है, active aspect of a person है। यहाँ पर आप अपना एक्चुअल जो बिहेवियर है, ठीक है, वो आप शो करते हो। ये क्या है, एक socialised aspect of a person है, जो सोसाइटी में रहकर चीज़ें सीखता है, मी, ठीक है। ये है कि आप खुद को प्रेजेंट करते हो जैसे आप हो, लेकिन मी क्या है, ये परसीव करता है, लर्न करता है सोसाइटी के बीच में रहकर बातों को, नॉर्म्स को, सोसाइटी में किस तरह से आपको बिहेव करना है। ये देखिए पॉइंट यहाँ पे है ना, learned behaviour, attitudes and expectations of society. Society की हमसे क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, क्या हम बिहेवियर शो करें, किस तरह का हमारा एटीट्यूड होना चाहिए, किस जगह पर किस तरह से हमें बिहेव करना है, है ना, वो सारी चीज़ें सोसाइटी जो हमसे एक्सपेक्ट करती हैं, वो कौन सीखता है, मी। और आई क्या करता है, उनको प्रेजेंट करता है आइडियाज़ को जो हम सीख जाते हैं, ठीक है। ये क्या है, कंट्रोल करता है। मी क्या है, आई को कंट्रोल करता है, ये बताता है कि ये चीज़ सही है, ये चीज़ गलत है। लेकिन कई बारी आई क्या हो जाता है, हावी हो जाता है, नहीं मुझे तो ऐसे ही करना है। जैसे हम कहते हैं ना कि हमारे दिल और दिमाग में जद्दोजहद चलती रहती है, हमारा दिमाग कुछ और कहता है, दिल कुछ और कहता है, हम ये बातें करते हैं तो वो बातें बेफिजुल नहीं है, एक्चुअल उनको यहाँ पर कंसेप्ट दिया गया है आई और मी का। समझ में आई ये चीज़? तो देखिए ये बेसिकली क्या होता है, पास्ट टेंस में हम यूज़ कर सकते हैं कि जो चीज़ें हम सीख चुके हैं सोसाइटी में रहकर, वो इम्प्लीमेंट कहाँ पर होती हैं, आई में आके। ये हमारा प्रेजेंट या फिर फ्यूचर रिस्पॉन्स जो हम शो करते हैं, यहाँ से सीखते जाते हैं और हम रिस्पॉन्ड करते जाते हैं। ये अनलर्नड होता है। ये अनलर्नड क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पे भी ये लर्निंग नहीं करता, लर्निंग यहाँ पे होती है, यहाँ पे उसकी क्या होती है, रिफ्लेक्शन होती है, हमारे अंदर वो चीज़ आती जाती है। फिर हम सोसाइटी में आ, हमारा सेल्फ आइडेंटिटी अपनी सोसाइटी में हम लेकर जाते हैं, नई चीज़ें सीखाते हैं, फिर उसको रिफ्लेक्ट करते हैं। यहाँ पे रिफ्लेक्शन होती है, यहाँ पर टेकिंग होती है। समझ में आ गई? ये चीज़ क्या है, हमारी अंदर की आवाज़ हमें कंट्रोल करती है कि आप ये चीज़ करेंगे सही है या गलत है। लेकिन आई क्या है, हमारा चंचल मन है, हमारा ज़िद्दी मन है, इसको हम कह सकते हैं चंचल मन जो कुछ भी करना चाहता है, लेकिन मी क्या है, कंट्रोल करता है कि ये चीज़ सही है, आप ये कर सकते हैं, ये चीज़ गलत है, वो चीज़ हमें रोकता है, चाहे हम कितनी भी कोशिश करें कुछ करने की, है ना। कोई गुस्सा आ गया आपको, बहुत कीमती सा वास पड़ा है, मन कर रहा है उसको फोड़ दे ज़मीन पर, लेकिन मी क्या बोलेगा, अरे भाई इतने पैसे लगाए हैं, मम्मी ने आके एक चपाट मारनी है, ठीक है। तो वो क्या है, आई को रोकेगा कि तुमने ये काम नहीं करना है। क्या ये दोनों हमारे ही अंदर हैं, हमारी खुद की आइडेंटिटी है। समझ में आ गई? यही थ्योरी में जो I and Me का कंसेप्ट है। अब इसकी देखिए जो स्टेजेस हैं, तीन इसकी मेन स्टेजेस हैं, वो हम इसके कॉरेस्पॉन्डिंग समझते हैं। सो, देखिए तीन स्टेजेस क्या हैं। फर्स्ट है प्रेपरेटरी या फिर अर्ली स्टेज कहते हैं, जो बच्चा जब जन्म लेता है और दो साल तक वो होता है, वो होती है प्री प्रेपरेटरी या फिर अर्ली स्टेज। उसके बाद होती है play stage and game stage. One by one हम इनको देखते हैं। सबसे पहले प्री प्रेपरेटरी स्टेज कौन सी होती है, जब बच्चा आपको देखता है, आपकी नकल करता है, यानी कि वो क्या करता है, इमिटेट करता है आपके रिएक्शंस, क्या करता है उसको कॉपी करता है। आप बच्चे को टंग निकालेंगे वो भी आपको टंग निकालेगा, आप उसको कुछ मजाक में बोलेंगे वो भी आपको वो रिपीट करेगा। क्या उसको उस, उस चीज़ का मतलब पता है? हम छोटे बच्चे को बोलते हैं ऐसे नहीं बोलना, वो क्यों बोल रहा है? क्योंकि उसने आपको बोलते हुए सुना है, उसको उसका मीनिंग तो नहीं पता है ना, ठीक है। उसका जो माइंड है उतना डेवलप नहीं होता है, उसका माइंड डेवलप नहीं होता है, वो इतना ज़्यादा सोचता नहीं है, ठीक है। वो सिर्फ क्या करता है, इमिटेट करता है, आपको कॉपी करता है। कॉपी किसको करता है? आपका बिहेवियर है, आपका बिहेवियर है या फिर आपके एक्शंस हैं, उस चीज़ को वो कॉपी करने की कोशिश करता है, ठीक है। और जब वो कॉपी करता है, किसको कॉपी करता है सबसे बेसिकली, जब, जब बच्चा जन्म लेता है, दो साल तक का होता है, तो कहाँ पे रहता है वो? होम में, यानी कि अपने पेरेंट्स के पास, फैमिली के पास। तो उनके एक्शंस को, उनके बिहेवियर को वो कॉपी करता है। जैसे हम बच्चे को, छोटे बच्चे को लिटा कर उसके साथ मस्ती करते हैं, है ना, गुगली गुगली करते हैं, तो वो भी वैसे ही करता है। इसमें एक चीज़ और होती है, वो कौन से एक्शन एग्जिबिट करता है, वो होते हैं रिफ्लेक्स एक्शन, इमीडिएट रिस्पॉन्स जो देते हैं, ठीक है। आपने कुछ भी किया, बच्चा इमीडिएट एक्शन करता है, उसको नहीं पता वो क्यों कर रहा है, क्या कर रहा है। इसको हम क्या बोलते हैं? Knee jerk reaction. Knee jerk reaction क्यों बोलते हैं? क्योंकि अगर नी में जर्क लग जाए तो एकदम से इंस्टेंट रिएक्शन निकल कर आएगा, इसलिए बच्चा क्या रिएक्शन शो करता है, नी जर्क रिएक्शन। और ये किस तरह का रिएक्शन होता है? रिफ्लेक्स एक्शन होता है। समझ में आ गई ये चीज़? यहाँ पर सिर्फ बच्चे का माइंड जो है बिल्कुल डेवलप नहीं होता, वो इमिटेट करता है आपके बिहेवियर को, आपके एक्शंस को कॉपी करता है और वही आपको सामने से देता है, ठीक है। नेक्स्ट है प्ले स्टेज।
प्ले स्टेज में क्या होता है, बच्चा रोल प्ले करता है, जो वो देखता है फैमिली में मदर कैसे बिहेव करते हैं, फादर क्या काम करते हैं, ठीक है। जैसे मदर्स किचन में काम कर रहे हैं तो बच्चा भी बोलेगा मम्मा मुझे भी आटा दो, तो छोटा सा चकला बेलना लेकर वो भी क्या करेगा, रोटी बनाने की कोशिश करेगा, बोलेगा मैंने भी तवे पर डालनी है, एंड सो ऑन, ठीक है, वो रोल प्ले करने की कोशिश करेगा। तो ये स्टेज ना थोड़ी ध्यान से पेरेंट्स को कॉन्शियस होकर चलने वाली स्टेज होती है, क्योंकि बच्चे के लिए आप जो रिएक्शन कर रहे हैं उसके लिए वो चीज़ सही है, चाहे आप कोई गलत, घर में वॉयलेंस का माहौल है, ठीक है, पीसफुल एनवायरनमेंट नहीं है, कोई ज़्यादा ऊंची आवाज़ में बोलने की हैबिट है किसी को या फिर मार पिटाई की हैबिट है, तो बच्चा उस चीज़ को देखेगा, उसी चीज़ को सही मान लेगा कि ये चीज़ सही है, ठीक है, उस चीज़ को अपनाएगा, आने वाले टाइम में सोचेगा कि ये चीज़ सही है। फॉर एग्जाम्पल कई पेरेंट्स हैं वो होते हैं कि वो बच्चों के सामने बैठकर ही उनकी ड्रिंकिंग हैबिट्स होती है, ड्रिंक करते हैं, तो बच्चे को लगेगा कि ये चीज़ सही है, मैं भी कर सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि उनको उनके सामने ये चीज़ करनी बिल्कुल गलत होती है इस एज में, क्योंकि वो सही और गलत का अनुमान यहाँ पर नहीं लगा सकते कि क्या हमारे लिए सही है क्या गलत है। जो पेरेंट्स या फिर जो भी इस एज में उनके कॉन्टैक्ट में आते हैं वो सभी जो एक्शन या फिर जो बिहेवियर उनके सामने शो करते हैं उसको वो सही मान लेते हैं, उसको अपना लेते हैं, ठीक है। ये चीज़ रिवर्सिबल नहीं है, यानी कि ये क्या है, नॉन रिवर्सिबल एज होती है जब, तो बच्चा उसी चीज़ को अपना लेता है जो वो देखता है, उसको सही मान लेता है। तो इसको हम क्या कहते हैं कि पेरेंट्स को थोड़ा कॉन्शियस होना चाहिए, बच्चे को ध्यान से अपने एक्शंस को कंट्रोल करनी चाहिए ताकि वो बच्चे का डेवलपमेंट अच्छे से कर पाएँ, उनको बुरी हैबिट्स को सही समझने से वो रोक पाएँ, ठीक है। रोल प्ले समझ में आ गई ये चीज़। Then the final one is game stage. अब गेम स्टेज होती है सात साल के बाद, चाहे वो नौ साल तक जाए या दस साल तक जाए, वो बच्चे बच्चे पे डिपेंड करता है। लेकिन गेम स्टेज में क्या होता है कि बच्चा मल्टीपल रोल्स एग्जिबिट करता है, मल्टीपल रोल्स एक टाइम पर मल्टीपल रोल्स एग्जिबिट करता है। जैसे कंप्यूटर का होता है ना मल्टी प्रोसेसर, ठीक है, मल्टी प्रोसेसिंग होती है कंप्यूटर में, एक टाइम में एक से ज़्यादा काम हो जाते हैं, मल्टीटास्किंग सॉरी, है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, मल्टीपल रोल्स अदा करता है। जब बच्चा स्कूल में होता है तो वो क्या एक वेल बिहेव्ड स्टूडेंट है ना, टीचर्स के सामने बिल्कुल ऐसे कि मैं तो क्लास का सबसे शरीफ बच्चा हूँ, और जब पहुँचता है घर पे अपनी मदर के पास तो वो क्या बन जाता है, नॉटी बन जाता है, बैग इधर फेंका, चीज़ें उधर फेंकी, ठीक है, तो वहाँ पे वो पैम्पर्ड हो जाता है, अपनी माँ का दुलारा बन जाता है। लेकिन जब भी घर पे फादर आते हैं या फिर ग्रैंडफादर जो भी स्ट्रिक्ट हैं घर में, वो आते हैं तो उनके सामने एकदम से फिर से बुक्स उठ जाती हैं, डिसिप्लिन में आ जाते हैं बच्चे। तो यहाँ पे मल्टीपल रोल्स, एक ही बच्चा मल्टीपल रोल अदा कर रहा है, ठीक है, तो ये डिफरेंट रोल्स बच्चा सीख जाता है, इसको हम कहते हैं गेम स्टेज। क्लियर हो गई ये चीज़। सो, यहाँ पर यही सारी जो है थ्योरी है, इसमें आपको बेसिकली तीन चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। First is I and me का क्या डिफरेंस है, फिर उसमें क्या होता है कि आपके फॉर्म्स क्या हैं सिंबॉलिक इंटरेक्शन के, इनको क्या कहा जाता है मेड को? फादर ऑफ सिंबॉलिक इंटरेक्शन। तो सिंबॉलिक क्या है, उसके फॉर्म्स क्या हैं, जो भी हमने वर्ड्स किए हैं, लैंग्वेज, रोल्स, गेस्चर्स, ये सारे क्या हैं, फॉर्म्स हैं। उसके बाद है कि ये जो स्टेजेस हैं, stages of self development, self development की तीन स्टेजेस हैं, इनमें क्या क्या रोल बच्चा अदा करता है, क्या उसके बिहेवियर होते हैं, ठीक है, वो चीज़ें ये सारी थ्योरी में बताई गई हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी ये थ्योरी भी होती है कंप्लीट। सो आई होप ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। एंड वीडियो हेल्पफुल रही हो तो डेफिनेटली आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then keep watching friends.